Hello guys, I am architect shadab ahmad और आप देख रहे हो मेरा YouTube channel architecture opinion presented by poparchdesigns। आज डेट है 26 जनवरी 2021। तो सबसे पहले happy Republic day to all of you. आज की इस वीडियो में मैं आपको republic day से रिलेटेड कुछ नहीं बताने वाला, क्योंकि आज के डे की इंपॉर्टेंस आप बहुत अच्छे से जानते हो। इस वीडियो में, पर्टिकुलरली इस वीडियो में मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊंगा जो कि आपसे रिलेट करती है, आपके घर वालों से रिलेट करती है, आर्किटेक्चर को लेके, मतलब आर्किटेक्चर के कंटेक्स्ट में आपकी फैमिली से रिलेट करता हुआ एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊंगा। तो स्पेशली इस वीडियो के लिए मैं आपको बोलूँगा कि आज की इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें अगर आपको मेरा आज का मैसेज और इंटरेस्टिंग फैक्ट पसंद आए तो। मैं अपनी बहुत ही कम वीडियोज़ में ऐसा बोलता हूँ कि मेरी वीडियोज़ को शेयर करो, हमेशा लाइक्स और कमेंट करने के लिए ज़रूर बोलता हूँ, लेकिन शेयर करने के लिए बहुत ही कम बोलता हूँ। तो ज़रूर से आज की इस वीडियो को शेयर करें। अगर आपको आज का मेरा ये मैसेज इंटरेस्टिंग फैक्ट पसंद आता है तो ज़रूर से शेयर करें, अपने घर वालों को उनकी इंपॉर्टेंस समझाएं कि वो भी आर्किटेक्चर से रिलेट करते हैं। और वो इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि क्या आप जानते हैं कि हर घर में, मतलब कि हर घर में एक बाय बर्थ और एक बाय बॉर्न एक Architect होता है। मतलब कि हम जो एक Architect होते हैं, मतलब आप जो एक Architect बनने वाले हैं या बन चुके हैं, मैं एक Architect हूँ, ठीक है, तो हम जो Architect होते हैं वो प्रोफेशनली होते हैं। प्रोफेशनली का मतलब कि हम प्रोफेशनली प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्रोफेशनली प्रैक्टिस का मतलब कि हम सर्विस दे सकते हैं दूसरों को, आर्किटेक्चर की सर्विस दूसरों को दे सकते हैं। लेकिन एक बाय बर्थ और एक बाय बॉर्न हर घर में एक Architect होता है। क्या आप जानते हैं कि वो Architect कौन है आपके घर में? वो होती है माँ, मतलब कि मदर। सबसे पहले मैं आपको प्रोफेशनली रिलेट करके बता दूं, वो ये कि हम जो ड्राइंग्स बनाते हैं जिसे बोलते हैं आर्किटेक्चरल ड्राइंग्स, उसको मदर्स ऑफ ऑल ड्राइंग्स बोला जाता है। मदर्स ऑफ ऑल ड्राइंग्स का मतलब इस ड्राइंग के बिना बाकी कोई ड्राइंग्स बन ही नहीं सकती। जब तक आप एक आर्किटेक्चरल ड्राइंग्स मतलब कि मदर ऑफ ऑल ड्राइंग्स नहीं बनाओगे तब तक उसका स्ट्रक्चरल ड्राइंग नहीं बन सकता, उसकी प्लम्बिंग ड्राइंग, उसकी इलेक्ट्रिकल ड्राइंग, उसकी मैकेनिकल ड्राइंग्स बन ही नहीं सकती। तो प्रोफेशनली मैंने आपको बता दिया कि हमारे आर्किटेक्चरल ड्राइंग को ही मदर ऑफ ऑल ड्राइंग्स बोला जाता है। लेकिन अब मैं आपको इंपॉर्टेंस समझाता हूं कि आपके मदर की इंपॉर्टेंस क्यों होती है, मतलब कि आपके फादर को क्यों नहीं बोला जाता बाय बर्थ और बाय बॉर्न एक Architect क्यों नहीं बोला जाता, उस चीज़ को समझते हैं। समझते हैं कि मदर को ही इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दी गई है। अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको एक नया घर जो है बनवाना है, या तो रेनोवेट करवाना है या नया घर बनवाना है, तो आपका घर किस तरीके का होना चाहिए। तो देखिए जनरली जो है अगर हम एक घर की रिक्वायरमेंट्स बताएंगे तो हम अपने वांट्स बताएंगे। वांट्स कहने का मतलब कि मेरा रूम जो है अभी जितना है ना उसका जस्ट डबल चाहिए, मेरे को जो मेरा ड्राइंग रूम है ना उसमें एक लेविश सोफा लगा हुआ होना चाहिए, एलईडी स्क्रीन होनी चाहिए 42 इंच की, 76 इंच की, इस टाइप की रिक्वायरमेंट्स हम बताएंगे। मतलब कि एकदम लग्जरी लाइफ, एकदम लग्जरी घर बताने की कोशिश करेंगे, अपने वांट्स बताएंगे कि हमारा घर किस तरीके का दिखना चाहिए, कैसा होना चाहिए। और कहीं ना कहीं अगर आपके फादर से भी पूछा जाए तो वो काफ़ी हद तक कोप अप कर पाते हैं कि उनको क्या चाहिए, क्या उनके वांट्स है, क्या नीड्स है। लेकिन अगर आपकी माँ से पूछा जाए, मतलब कि मदर से पूछा जाए, तो वो ये तो जानती ही है कि आपको क्या चाहिए, आपके फादर को क्या चाहिए, वो ये तो जानती ही है, लेकिन साथ में सबसे पहले उसकी जो requirement होगी वो होगी नीड्स की।
नीड्स कहने का मतलब कि जहां आप अपने घर को डबल करने का बोल रहे थे, जहां आप एक लेविश ज़िंदगी, एक लेविश लाइफस्टाइल मांगने की कोशिश कर रहे थे अपने घर से, वहां आपकी मदर बेसिक नीड्स की बात करेगी, जो कि होता है जैसे मान लीजिए कि स्टोर रूम होना चाहिए, हर रूम में एक स्टोरेज स्पेस ज़रूर से होना चाहिए, वो इस टाइप की रिक्वायरमेंट्स मांगेगी क्योंकि वो नीड्स है। मैं आपको उसकी इंपॉर्टेंस भी बताऊंगा कि इसका इंपॉर्टेंस होता क्या है एग्जैक्टली में, लेकिन सबसे पहले और आगे की बात करते हैं। अब जैसे मान लीजिए कि आपने अपने रूम को मांग तो लिया कि मेरे को डबल मतलब बेडरूम चाहिए, जो रूम का साइज़ अभी मेरा है उसको जस्ट डबल कर दो तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ज़्यादा एक लेविश फीलिंग आएगी, एक वॉल पे टेक्सचर वॉल होना चाहिए, जो वुडन फ्लोरिंग होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें। लेकिन आपकी मदर ही होगी जो बताएगी कि अगर आपको एक डबल रूम दे दिया जाए तो आप सेटिस्फाई नहीं रहोगे। क्यों? क्योंकि अभी जो रूम है आप उसको बहुत अच्छे से मैनेज कर पाते हो, लेकिन अगर आपके रूम को डबल कर दिया जाए तो आप उसकी सफाई नहीं कर पाओगे, आप उसको मैनेज नहीं कर पाओगे। तो समझ रहे हो कि आपकी माँ की इंपॉर्टेंस क्या होती है। उसके बाद भी अगर मैं आपको बताऊं, बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जो कि ये कहेंगे कि नहीं हमारे घर में तो काम करने वाली आती है, है ना, सर्वेंट आता है, मेड आती है, ये सारी चीज़ें। उसमें भी वो भी आपकी माँ जानती है कहीं ना कहीं कि वो भी उतने अच्छे से सफाई नहीं कर पाएगी। अगर वुडन फ्लोरिंग लगवा देंगे तो वो शायद आ, वो सर्विस नहीं दे पाएगी, लकड़ी जल्दी ख़राब हो जाएगा, वो सारी चीज़ें। कहने का मतलब है बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि मैं भी आपको नहीं समझा सकता, वो आपकी मदर बता सकती है। एक अच्छा घर डिज़ाइन करने के लिए जो नीड्स होती है वो सिर्फ आपकी मदर बता सकती है और कोई नहीं। आप जनरली अपने वांट्स बताओगे, बहुत कम ही रेयर ऐसे केसेस हैं कि आप अपने नीड्स बता पाओ, लेकिन एक मदर जो होती है वो हमेशा नीड्स बताती है। इसलिए हम जो ड्राइंग बनाते हैं प्रोफेशनली उसको मदर ऑफ ऑल ड्राइंग्स बोला जाता है कि हम सबसे पहले रिक्वायरमेंट फुलफिल करते हैं, नीड्स और वांट्स दोनों को मिला के हम एक रिक्वायरमेंट फुलफिल करते हैं, उसके बाद उसमें सर्विस दी जाती है, स्ट्रक्चरल सर्विस, एमईपी सर्विस, जितनी भी कंसल्टेंसी होती है उसके बाद दी जाती है। अब इसकी इंपॉर्टेंस को एक रियल लाइफ एग्जाम्पल में लेके चलते हैं। जनरली मैंने देखा है, अगर आप ऑनलाइन भी सर्च करोगे, यूट्यूब पे भी सर्च करोगे, आप जनरली एक बार देख के देखिए, पाँच करोड़ का घर, आठ करोड़ का घर, दस करोड़ का घर, ये सब एक बार टेन करोड़ के घर, ट्वेंटी करोड़ के घर एक बार देख के देखिए, आपको उसके अंदर सारे फीचर्स मिलेंगे। क्या मिलेंगे? मैं रिपीट करता हूँ, उसके अंदर आपको सारे फीचर्स मिलेंगे, हर चीज़ मिलेगा। मतलब कि लेविश लाइफस्टाइल तो मिल ही रहा है, एक किचन में जो है आपको अवन मिल रहा है, डिश वॉशर मिल रहा है, सब कुछ मिल रहा है, सब कुछ हो सकता है ऑटोमेटेड हो, हर चीज़ हो। लेकिन अगर आपने नोटिस किया हो कि लॉकडाउन के टाइम पे लोग अपने ही घर में मेंटल इश्यूज उनको आने लग गए थे। क्यों? क्योंकि वो अपने ही घर में खुश नहीं थे, एक लॉन्ग टाइम तक उनको रहना था तो वो खुश नहीं थे। वो इसलिए क्योंकि जब भी हम कोई भी घर लेते हैं जिसमें कि माँ की रिक्वायरमेंट्स नहीं होती, उनकी नीड्स नहीं होते। जैसे बहुत बार जनरली हम क्या है, एक बिल्डर फ्लैट खरीद लेते हैं, ठीक है, मतलब बिल्डर ने बनाया है, हम उस घर को खरीद लेते हैं, उसमें आपको सारे फीचर्स दिखेंगे। एक अच्छे घर में आपको सारे फीचर्स दिखने वाले हैं, चाहे आप टेन करोड़ का लीजिए, चाहे आप फाइव लैक्स का लीजिए, वो सारे ही फीचर्स दिखने वाले हैं। उसमें जो सबसे मेजर मिसिंग होती है वो होती है माँ की नीड्स।
जो कि एक माँ ही बता सकती है, एक मदर ही बता सकती है। और इसीलिए लोगों को अपने ही घर में रहने के बाद मेंटल इश्यूज आने लग गए थे, क्योंकि फीचर एक टाइम तक ही काम देता है। अगर आप किसी एक होटल में जाओगे तो उसमें जो फीचर्स आपको मिलते हैं वो एक टाइम तक ही काम देता है, लेकिन आप उस फीचर में लंबे टाइम तक रह नहीं सकते। तो यही सेम चीज़ हुई थी कोविड के टाइम पर भी, पेंडेमिक सिचुएशन के टाइम पर भी, कि लॉकडाउन में जब लोग अपने ही घर में रह रहे थे तो उनको मेंटल इश्यूज आने लग गए थे, लोग अपने ही घर से बाहर निकलना चाह रहे थे। वो इसीलिए क्योंकि उसमें माँ के नीड्स नहीं थे। जब उस घर को बनाया गया था तो एक बिल्डर ने बहुत आसानी से उस घर को बना दिया था, उसमें सारे आपके फीचर्स डाल दिए थे, सारे आपके वांट्स डाल दिए थे, जो आपको एक लेविश लाइफस्टाइल चाहिए था ना, वो सारे ही उस घर में थे। वो क्या नहीं था, वो ये कि आपके मदर की requirement नहीं थी। और यही ही इंपॉर्टेंस इसलिए बोला जाता है कि हर घर में एक बाय बर्थ और एक बाय बॉर्न एक Architect होता है, जिसे बोलते हैं हम मदर। वेट वेट वेट, अब आपका एक क्वेश्चन तो रह ही गया कि एक फादर को बाय बर्थ और बाय बॉर्न एक Architect क्यों नहीं बोला जाता, क्योंकि वो भी तो कहीं ना कहीं हम वांट्स और नीड्स दोनों ही चीज़ बता सकते हैं। तो मैं इसका एक बहुत सिंपल सा एक लॉजिक बताता हूँ आपको, एक एग्जाम्पल से रिलेट करके। हर चीज़ में दो वर्ड ज़रूर इंक्लूड होती है, चाहे वो आपके इनकम में हो, चाहे वो आर्किटेक्चर टर्म की बात करें, हर चीज़ में दो वर्ड ज़रूर इंक्लूड होंगे। एक होता है पैसिव और एक होता है एक्टिव। इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एक्टिव उस चीज़ को बोलते हैं, जैसे मान लीजिए आपको गर्मी लग रही है तो आप एसी ऑन कर लीजिए या फ़ैन का स्विच ऑन करके फ़ैन को ऑन कर लीजिए, तो आपको उसी वक्त ही क्या है, ठंडक मिलनी स्टार्ट हो जाती है। तो मतलब उसे बोलते हैं एक्टिव, मतलब कि उसी वक्त आपने ऑन किया और वो एक्टिव हो गया। इसलिए आपने एक्टिव मनी भी सुनी होगी, जो आपको मंथली जो है इनकम मिलती रहती है उसे हम एक्टिव इनकम बोलते हैं। अब अगर पैसिव की बात करें तो पैसिव होता है, अगर आर्किटेक्चर की टर्म की बात करूं तो पैसिव वो चीज़ होती है कि कैसे आपका घर गर्मी के टाइम पर ठंडा रहे और ठंड के टाइम पर गर्म रहे, उसे पैसिव बोलते हैं। मतलब घर ऑटोमेटिकली कैसे अपने आप को वर्क करवाता रहे उसे पैसिव बोलते हैं। मतलब पैसिव वो जो हम बैक, बैक एंड में काम करता रहे और एक्टिव वो जो दिखता है। तो सेम यही चीज़ हमारे फादर जो है वो प्ले करता है, फादर एक्टिव रोल में प्ले करते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपकी तबीयत ख़राब हो जाए, ठीक है, आपको फीवर हो जाए तो आपको डॉक्टर के पास लेके जाना, या आपकी फ़ीस टाइम पर भरना, या फिर और भी आपके वांट्स होंगे या नीड्स होंगे उनको फुलफिल करना, तो वो एक्टिव चीज़ों में हमेशा रोल प्ले करते हैं। एक्टिव में आप और भी एग्जाम्पल्स ले सकते हैं, जैसे कि घर बनते वक्त कॉन्ट्रैक्टर को लाना, Architect को हायर करना, वो सारी चीज़ें। लेकिन पैसिव जो है, पैसिव रोल जो प्ले करती है वो आपकी मदर प्ले करती है। मदर सेम एक आर्किटेक्चर की तरह ही होती है, जो ऑटोमेटिकली घर ठंडा रहना गर्म रहना जो करते हैं ना, जिसको हम एसी से नहीं करते, जो ऑटोमेटिकली घर ठंडा या गर्म रहता है, जो एक कि एक Architect डिज़ाइन करता है, वो इसीलिए एक आर्किटेक्चर के टर्म में एक बेटर Architect मानी जाती है मदर, क्योंकि वो पैसिव रोल प्ले करती है। पैसिव का मतलब हो जाता है कि आप कभी भी उनका हिसाब नहीं करते। जैसे मान लीजिए कि कभी आपने मंथली बैठ के हिसाब किताब किया है कि आपने इस टाइम मतलब इस मंथ कितनी बार खाना बनाया, नब्बे बार बनाया, बीस बार बनाया, सौ बार बनाया, कितनी बार नहीं। वो पैसिवली रन होता रहता है। मतलब कि एक्टिवली हम चीज़ों को नोटिस करते हैं, लेकिन लेकिन पैसिव रोल एक ऐसी चीज़ होती है जिसको हम नोटिस नहीं करते, लेकिन वो रन होता ही रहता है पैसिवली, तो उसे हम पैसिव बोलते हैं, उसे एक्टिव। तो आपके जो फादर होते हैं वो एक्टिव रोल प्ले करते हैं और आपकी जो मदर है वो पैसिव रोल प्ले करती है, इसलिए उसको एक बेटर Architect बोला जाता है। और बाय बर्थ और बाय बॉर्न जो है मदर को ही Architect बोला गया है। तो गाइज आई होप कि आपको आज का ये इंटरेस्टिंग फैक्ट जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा। एंड गाइज अगर आपको ये इंटरेस्टिंग लगा है तो प्लीज़ ज़रूर से शेयर कीजिए। अगर आपको शेयर नहीं करना है तो, तो ज़रूर से अपने फैमिली मेम्बर्स को दिखाइए और उन्हें समझाइए कि उनकी इंपॉर्टेंस भी होती है आर्किटेक्चर में। बहुत सारे हमारी मदर्स को नहीं पता होता है कि एक्चुअली में वो एक Architect हैं उस घर की, उनसे बेटर डिज़ाइन उस घर को कोई नहीं कर सकता। तो गाइज अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ गाइज इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लेकिन शेयर तो ज़रूर से कीजिए। Thank you.